दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं विंडोज के keyboard के कुछ ऐसे मजेदार shortcuts जो आपकी दुनिया बदल कर रख देंगे। आप आज के बाद विंडोज को ऐसे इस्तेमाल करोगे जैसे आपने कभी नहीं इस्तेमाल किया होगा। तो आइए देखते हैं ये कौन से हैं इंटरेस्टिंग और सीक्रेट keyboard shortcuts. क्या आपको पता है कि अगर आपने अपनी विंडोज की को दबा के ई दबा दोगे तो File Explorer खुल जाएगा। आपकी माई कंप्यूटर जैसे D drive, C drive, E drive, वो सारे आ जाएंगे। जैसे माउस वाउस नहीं चलाना है, बस विंडोज को दबा के रखो, विंडोज वाला जो होता है ना उसको दबा के रखो, ई दबा दो, खुल जाएगा। कई बार ऐसा होता है दोस्तों, आप कंप्यूटर में कुछ ऐसी चीजें देख रहे होते हो जो आप नहीं चाहते कि अचानक से कोई आके देख ले। कोई भी चीज हो सकती है, सेफ्टी प्राइवेसी मैटर करती है मेरे दोस्त। <laughs> तो अगर आप वो करना चाहते हो तो आपको कुछ नहीं करना, सीधा विंडोज की को दबाओ और डी दबा दो। आपकी जितनी भी विंडोज चल रही होंगी ना आपके कंप्यूटर, सब नीचे। साफ मामला दोस्त, कोई नहीं बता सकता क्या हो रहा है कंप्यूटर में। हाँ, अगर लग कुछ ऐसा आवाज आवाज आ रही वो तो आ जाएगी, बाकी आपके कंप्यूटर में क्या, क्या चल रहा है वो सब Minimize हो जाएगा। विंडोज दबा के डी दबा देना बस, डी फॉर डॉन। और अगर आप किसी विंडो पे काम कर रहे हो वो छोटी है तो विंडोज दबा के और अप वाला वो दबा देना बटन, तो वो Maximize हो जाएगी। और वही विंडोज दबा के डाउन वाला दबा दोगे तो वो Minimize हो जाएगी, सिंपल। और आप विंडोज की दबा के साइड वाला दबाओगे तो आपकी विंडोज ऐसे साइड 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 में चार कोनों में ऐसे लग जाएंगी। माउस से साइड करने में, ऐसे साइड करने में बहुत वक्त लगता है, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ विंडोज की को दबा के रखो और साइड वाला बटन दबा दो, ये लेफ्ट साइड वाला साइड लग जाएगी। और ऐसा करोगे तो इस साइड लग जाएगी। इससे आप एक स्क्रीन पर दो विंडोज को साथ साथ काम कर सकते हैं। मल्टीटास्किंग के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग shortcut है, इसे जरूर ट्राई करना। अगर आप कंट्रोल शिफ्ट और एन दबाते हैं एक साथ, जैसे कंट्रोल शिफ्ट और एन, तो आपका नया फोल्डर क्रिएट हो जाएगा भाई। आपको ऐसे राइट क्लिक करके न्यू फोल्डर करने की जरूरत नहीं है। कंट्रोल शिफ्ट और एन, ये चीज अगर आप अपने गूगल क्रोम में करोगे तो नई नई incognito window खुल जाएगी <laughs> जो आपकी हिस्ट्री वगैरह रिकॉर्ड नहीं करती। सो एक्सप्लोरर में जाके करोगे कंट्रोल शिफ्ट और एन तो नया फोल्डर खुलेगा। क्रोम में जाके करोगे कंट्रोल, कंट्रोल शिफ्ट एन तो नई incognito window खुल जाएगी। ये shortcut भी बहुत काम का है। एक जादुई मोड बताऊं मैं आपको, आपको विंडो दबा के, विंडो बटन दबा के विंडोज की और टैब दबा देना है। आपके कंप्यूटर में जितनी भी विंडोज चल रही है ना वो सब छोटी छोटी होके आपकी सारी स्क्रीन पर आ जाएंगी। मतलब आपका कंप्यूटर जो जो काम कर रहा है वो सीधा सारे एक ही स्क्रीन पे दिखा देगा। इसे मैं मॉनिटर मोड कहता हूं। हालांकि ये है नहीं मॉनिटर मोड, बट मेरी नजर में ये मॉनिटर मोड है। इसको मैं अगर विंडोज अगर टैब दबा दूं तो पूरा ऐसे खुल जाता है, जादू जैसा लगता है। कंप्यूटर में छोटी छोटी चीजें अलग पूरी एक्टिव चल रही हैं। बड़ा मजेदार, बड़ी मजेदार shortcut है, इसे भी जरूर ट्राई करना। आप यार shortcut लेते हो, नॉर्मल shortcut लेते हो, विंडोज शिफ्ट और एस दबा दो, बस एक टूल खुल जाएगा जिसमें आप कोई भी चीज सेलेक्ट करके ऐसे स्क्रीनशॉट ले सकते। नॉर्मल स्क्रीनशॉट क्या होता है? नॉर्मल स्क्रीनशॉट में ये होता है कि भाई रेक्टेंगल ही ले सकते हैं, नहीं, इसमें स्क्वायर अलग अलग शेप से करके आप किसी भी चीज का स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग shortcut है जिसे आपको जरूर ट्राई करना चाहिए एडवांस्ड स्क्रीनशॉट के लिए। अगला shortcut है विंडोज की और वी, वी फॉर वैम्पायर, ठीक है। विंडोज दबा के ऐसे वी दबा दो, आपका क्लिपबोर्ड हिस्ट्री खुल जाएगी। मतलब आपके कंप्यूटर में आपने कितनी चीजें कॉपी की हैं, अभी वाली भी और पहले भी क्या-क्या कॉपी किया है, वो सब नजर आ जाएगा। ये बहुत ही हैंडी होता है जब आपको कोई चीज बार-बार पेस्ट कॉपी करनी होती है, तीन चार चीजें ही हैं जो आपको पेस्ट करनी है, तो विंडोज और वी दबाने से वो क्लिपबोर्ड खुल जाता है, जिससे आप सेलेक्ट करके और इजीली चीजों को पेस्ट कर सकते हैं और आपका टाइम बचेगा। क्या आपको पता है कि आपके विंडोज में बाय डिफॉल्ट इमोजी पैड आता है? इसके बारे में ज्यादातर लोग नहीं जानते। करना यह है कि आपको विंडोज की दबानी है और वो एक ये जो कॉलन वाला जो ऐसा साइन होता है वो दबाना है। उसको जैसे ही आप दबा दोगे ना तो इमोजी पैड खुल जाएगा। उससे आप कहीं भी इमोजी डालो, भेज दो। सारे इमोजी हैं जो व्हाट्सएप पे आते हैं, विंडोज में भी सारे इमोजी होते हैं, लेकिन लोगों को ये ढूंढने नहीं आते। तो इससे आप इमोजी पैड खोल सकते हो, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग shortcut है ये। क्या आपको पता है कि इस सीक्रेट shortcut से लोगों ने लाखों कमाए हैं सिर्फ विंडोज से? आपको वॉइस टाइपिंग के बारे में पता है जो डिफॉल्ट बाय डिफॉल्ट आती है विंडोज के साथ? अभी windows 10 भी इस्तेमाल कर रहे हो, windows 11 भी इस्तेमाल कर रहे हो, इसमें आती है। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ विंडोज की दबाओ और एच दबा दो, एच फॉर हेन, ठीक है। तो आप जैसे ही दबाओगे तो एक टूल खुल जाएगा और आप नोटपैड पे जाके उसी टूल पे अगर कुछ बोलोगे ना तो वो टाइप होगा, बहुत एक्यूरेट है। मतलब अगर आपको ब्लॉग लिखना है तो टाइप करने की जरूरत नहीं है, बस बैठ जाओ, hello I am Ram, hello I am this that, I am going, कुछ भी बोलो वो सब टाइप कर देगा भाई। बड़े से बड़े ब्लॉग टाइप कर लो, मैंने खुद टाइप किए दोस्त। तो लिखने की रिस्ट्रिक्शन खत्म, लिखने की प्रॉब्लम ही खत्म। बड़े से बड़ा ब्लॉग बनाओ, पैसे कमाओ, टाइप करने की जरूरत नहीं है दोस्तों, बोल के टाइप हो जा मियां, बहुत इजी चीज है। अगर आप विंडोज की दबा के सी दबा दो तो cortana ऑन हो जाती है, वो भी लिसनिंग मोड में। अगर आप cortana में हो, जबकि मैं तो नहीं हूं, <laughs> आप हो तो विंडोज सी दबा देना, विंडोज की और सी दबा देना, cortana ओपन हो जाएगी, आपको सुनने लगेगी, उससे कुछ भी कुछ भी पूछो, उससे दोस्ती कर लो। अगर आपको अपना कंप्यूटर ऑफिस में या कहीं भी तुरंत छोड़ के जाना पड़े, मे भी आपको जाना है या कहीं और भी जाना है और आप नहीं चाहते अपने कंप्यूटर को कोई एक्सेस कर ले, तो विंडोज और एल दबा देना। ये दबाते ही आपका कंप्यूटर लॉक हो जाएगा, आराम से घूम के आओ, वापस जाके पासवर्ड डाल लो, अपने फिर से लॉग इन कर लो। बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होता तो वो क्या करते हैं, ऑफ करके जाते हैं। ऑफ मत करो, विंडोज दबा के एल दबा दो, लॉक हो जाएगा। बहुत सारे लोग गेम रिकॉर्ड करने के लिए ओबीएस डालते हैं, जबकि मैं कहूं कि भाई जरूरत नहीं है। विंडोज में बाय डिफॉल्ट आपको गेम कैप्चर, गेम गोम कैप्चर नहीं, गेम कैप्चर का मिलता है आपको, एनवीडिया वगैरह के ड्राइवर्स हैं और उसके पास आपको वो डाला हुआ है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पता क्या करना है, विंडोज और जी दबाना है आपको, ये दबाते ही आपका एक पैनल खुल जाएगा पूरा, उसमें कैप्चर वाला, रिकॉर्ड वाला दबा दो, आपका गेम या जो भी स्क्रीन है वो जो भी है वो रिकॉर्ड होने लगेगी। <laughs> एनवीडिया वाले में भी होता है और बहुत सारे में बाय डिफॉल्ट आता है, लोगों को पता ही नहीं होता, वो ओबीएस ढूंढते रहते हैं। तो ये shortcut मैंने आपको बता दिए। अगर आपको अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। आपको कितने सारे shortcut पता थे इसमें मुझे जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो बिल्कुल लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, यूजफुल चीज है भाई ये तो, इससे तो ज्ञान बढ़ेगा लोगों का। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज है जो आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.